Hello everyone, this is Alix Smith, welcome to Knowledge the ambition. स्वागत है आपका नॉलेज the ambition के इस सेशन में। तो यहाँ पर हम आज कर रहे हैं Himachal Pradesh state cooperative bank assistant manager के रिगार्डिंग कुछ मॉक टेस्ट, जिसका पार्ट ट्वेल्व हम आज डिस्कस करने वाले हैं। ये पार्ट ट्वेल्व रहेगा। इससे पहले की वीडियोस अगर आपने नहीं देखी है तो आप playlist सेक्शन ज़रूर विजिट कीजिएगा। playlist सेक्शन में आपको एक साथ सभी वीडियोस मिल जाएंगी या वीडियो सेक्शन में आपको ये सभी वीडियोस मिल जाएंगी Himachal_pradesh state cooperative bank assistant manager mock test के नाम से, तो आप उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है इन वीडियोस में इंक्लूड किए गए हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगे, तो आप उन्हें ज़रूर देखिएगा। स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो हैं आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन, जिसमें कि Banking awareness से संबंधित हमने कुछ क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने है, a bank which acts as a banker of the other banks is called dash. एक बैंक जो अन्य बैंकों के बैंकर के रूप में कार्य करता है उसे क्या कहा जाता है? Saving bank, commercial bank, investment bank या फिर आपका सेंट्रल बैंक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका option number four, central bank कहा जाता है उसे। जो भी सेंट्रल बैंक होता है किसी भी कंट्री का, वो क्या कहलाता है? Bankers of the other bank कहलाता है, यानी sorry banker of the other banks कहलाता है। जैसे कि इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो banker of the other banks कहलाता है वो आरबीआई कहलाता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहलाता है। इसी प्रकार से आप यूएसए में देखें तो यूएसए में banker of the other bank कौन सा बैंक कहलाता है? फेडरल बैंक, जो कि वहाँ का सेंट्रल बैंक है। तो इसी प्रकार से सेंट्रल बैंक जो है banker of the other banks के रूप में, अ, जाना जाता है या कार्य करता है। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर टू पूछा गया कि which of the following is a term not linked to the banking and the financial transaction. Banking और फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जो है इनसे कौन सी निम्नलिखित में से टर्म संबंधित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है Banking और वित्तीय लेन देन से जुड़ा नहीं है? Provisional coverage ratio, securitisation, credit default swap या फिर कंसोलिडेशन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर फोर है, कंसोलिडेशन जो होता है वो ये टर्म जो है ये Banking and financial transaction से संबंधित नहीं है। बाकी आपका जो आप Banking या फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में देखोगे तो वहाँ पर आपको प्रोविजनल कवरेज रेशियो भी देखने को मिलता है, सिक्योरिटाइजेशन भी होती है और साथ ही में क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप भी देखने को मिलता है, लेकिन कंसोलिडेशन जो है ये इससे जुड़ा हुआ नहीं है। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, पूछा गया कि in the term STRIPS, S T R I P S, the letter S denotes. अब यहाँ पर स्ट्रिप्स में लेटर एस डिनोट क्या करता है? अब यहाँ पर आपके दो एस दिए गए हैं, लेकिन आपको यहाँ पर पहले एस का क्वेश्चन आपका इस प्रकार से होगा, फर्स्ट एस डिनोट्स, जो आपका यहाँ पर एस है S T R I P S में, तो ये फर्स्ट जो एस है वो क्या डिनोट करता है? सिंगल, स्मॉल, स्पेशल या फिर सेपरेट। तो इसके लिए आपको स्ट्रिप्स की पूरी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। स्ट्रिप्स का पूरा नाम क्या है? STRIPS is the acronym for the separate trading for registered interest and principal securities. तो आपसे अगर पहले एस का यहाँ पर अर्थ पूछा जाता है या मतलब पूछा जाता है तो पहला एस क्या बनता है आपका? सेपरेट बनता है। इसका पूरा नाम separate trading for sorry separate separate trading of registered interest and principal securities. तो पहले एस का अर्थ है सेपरेट एंड जो लास्ट वन एस है वो डिनोट करता है सिक्योरिटीज़ को। तो ये आपका पूरा इसका फुल फॉर्म आपको पता होना ज़रूरी है, तभी आप जो है इनके लेटर्स को डिनोट कर पाओगे। Strip sorry stripping is the process of separating a standard coupon bearing bond into its individual coupon and principal components. तो ये इसका वर्क होता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया कि राष्ट्रीय महिला कोष is working exclusively for dash. राष्ट्रीय महिला कोष विशेष रूप से डैश के लिए काम कर रहा है। जो राष्ट्रीय महिला कोष है वो विशेष रूप से किसके लिए काम कर रहा है? पुअर वुमेन्स के लिए, रूरल वुमेन्स के लिए, अर्बन वुमेन्स के लिए या फिर ऑल ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है यहाँ पर option number one, poor womens के लिए। ये कोई रूरल अर्बन वुमेन्स के लिए वर्क नहीं करता, बल्कि राष्ट्रीय महिला कोष जो है वो गरीब महिलाओं के लिए वर्क कर रहा है। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, पूछा गया कि a money deposited in a bank that can not be withdrawn for a present fixed period of a time is known as dash. एक बैंक में जमा किया गया धन जिसे पूर्व निर्धारित अवधि के लिए वापस नहीं लिया जा सकता उसे डैश के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ पर आपको टर्म डिपॉजिट दिया है, चेकिंग अकाउंट दिया है, सेविंग बैंक अकाउंट दिया है या फिर नो फ्रिल अकाउंट दिया है। तो जब कोई व्यक्ति, जब कोई भी पर्सन पैसे को, धन को जिसे बैंक में जमा करवाता है तो वो उसे पूर्व निर्धारित अवधि के लिए जो है वापस नहीं ले सकता है। तो उससे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है टर्म डिपॉजिट। टर्म डिपॉजिट जब हम करवाते हैं तो एक निश्चित अवधि तक हम उसे वापस नहीं ले सकते हैं। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा गया the term gross national happiness was coined by dash. जो ये आपकी यहाँ पर टर्म दी हुई है टर्म है आपके यहाँ पर ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस। ये किसके द्वारा कॉइन की गई है, किसके द्वारा फर्स्ट टाइम जो है इंट्रोड्यूस की गई? अमर्त्य सेन के द्वारा, भूटान किंग के द्वारा, मकबूल हक के द्वारा या फिर यूरोपियन यूनियन के द्वारा। तो आपको ध्यान में रखना है gross national gross national happiness जो है ये टर्म की कॉइन की गई थी किसके द्वारा? ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस, ये भूटान के किंग के द्वारा। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर हो जाता है। और भूटान के किंग की बात करें तो gross national happiness is a term coined by his majesty. Bhutan के जो मेजेस्टी थे यानी किंग थे, fourth king of Bhutan Jigme Singye Wangchuck in 1970s। तो 1970s में उन्होंने ये टर्म लाई थी और भूटान के किंग ने लाई थी। इनका नाम भी आपको ध्यान में रखना है, ये वांगचुक इनका नाम था, जिग्मे सिंगे वांगचुक। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा गया कि dash is the first non banking organisation open ATM in India. Dash Bharat में एटीएम खोलने वाला पहला गैर Banking संगठन है। अब भारत में एटीएम खोलने वाला पहला गैर Banking संगठन कौन सा है? क्वेश्चन आपसे इस प्रकार भी पूछा जा सकता है। ऑप्शंस आपके यहाँ पर दिए गए हैं Prism payments bank service, Tata communication payment solution, Muthoot finance या फिर आपका वक्रांगी लिमिटेड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका option number two Tata communication payment solution जो है वो एक पहला गैर Banking संगठन है जिसने कि एटीएम ओपन किया था। तो आपको ये याद रखना है, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एट पूछा गया कि India's first bank launch talking ATM for visually and physically challenge people. अब भारत में पहले बैंक, भारत के किस पहले बैंक ने जो है नेत्रहीन व शारीरिक रूप से अक्षम लोगों के लिए टॉकिंग एटीएम लॉन्च किया? बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, यूनि, सिटी यूनियन बैंक या फिर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया या फिर एचडीएफसी के द्वारा। तो आपको उस बैंक का नाम बताना है जिसने कि जो विजुअली इम्पायर्ड है या फिर visually and physically challenge people है उनके लिए एक टॉकिंग एटीएम, जो आपके टॉकिंग एटीएम है उसकी शुरुआत की है, लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका option number three Union Bank of India के द्वारा ये टॉकिंग एटीएम जो है फर्स्टली स्टार्ट किया गया है for the physically and visually challenge people. तो ये आपको ध्यान में रखना है, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। I hope आपके लिए क्वेश्चन सभी बेनिफिशियल होंगे। सभी क्वेश्चन जो है सिलेक्टेड यहाँ पर इंक्लूड किए गए हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम का हिस्सा बन सकते हैं। तो नेक्स्ट का है क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा गया कि what is the sorry the headquarter of A I I B is dash. अब आपको ए आई आई बी का हेडक्वार्टर बताना है कि हेडक्वार्टर कहाँ पर है। इससे पहले हम ए आई आई बी की फुल फॉर्म जान लेते हैं कि ए आई आई बी क्या है। तो ए आई बी का पूरा नाम है the Asian infrastructure investment bank. अब एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग चाइना में। The Asian option number two इसका right answer, the Asian Infrastructure Investment Bank is a multilateral development bank that aims to support the building of infrastructure in the Asia Pacific region. The bank currently has 82 members as well as 20 prospective members from all around the world. तो आपको ये बातें भी इसके बारे में ध्यान रखनी है। फर्स्ट थिंग, इसका पूरा नाम आपको पता होना चाहिए, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक इसका पूरा नाम है। हेडक्वार्टर है बीजिंग चाइना में। और करंट टाइम की बात करें, प्रेजेंट टाइम की, तो 82 मेंबर्स हैं और 20 जो प्रोस्पेक्टिव मेंबर्स हैं from all around the world. तो ये इसका भी काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसे नोट कीजिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 10 पूछा गया, a person coming into India from abroad can bring with him foreign exchange without dash. विदेश से भारत आने वाला व्यक्ति बिना डैश के विदेशी मुद्रा ला सकता है। अब यहाँ पर आपको लिमिट बतानी है कि जो विदेश से भारत आने वाला व्यक्ति है वो किस लिमिट तक जो है वो विदेशी मुद्रा भारत में ला सकता है। आपके ऑप्शन यहाँ पर है पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, पचहत्तर हज़ार या फिर एनी लिमिट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर 4, यानी एनी लिमिट। विदाउट लिमिट के कि कितना भी वो पैसा विदेशी मुद्रा भारत में ला सकता है। अकॉर्डिंग टू जो गवर्नमेंट के द्वारा इशूड जो आपकी एडवाइजरी है उसमें आपको किसी भी व्यक्ति को जो कि विदेश से आता है उसके लिए कोई भी लिमिट नहीं रखी गई है कि वो कितनी विदेशी मुद्रा जो है वो भारत में ला सकता है। ऑप्शन नंबर 4 इसका राइट आंसर है। तो ये थे हमारे आज के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले exam Himachal Pradesh state cooperative bank assistant manager के रिगार्डिंग जो है इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, बेनिफिशियल हो सकते हैं, आपके एग्जाम्स का हिस्सा बन सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, अपने फ्रेंड्स का शेयर जरूर करना है और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और इसी के साथ आप यदि हिमाचल प्रदेश की कंप्लीट सीरीज़ देखना चाहते हो तो playlist सेक्शन आप ज़रूर विजिट कीजिएगा। वहाँ पर आपको कंप्लीट हिमाचल बंडल एंड एमसीक्यूज़ की, अ, पूरी सीरीज़ आपको एक साथ मिल जाएगी, जिसमें, जिसमें कि हमने 65 या 67 में भी हमने क्लासेस डिस्कस कर ली है और ये प्रत्येक वीडियो में आपके 20 क्वेश्चन हैं, तो आप उन, उस पूरी सीरीज़ को ज़रूर देखिएगा। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वहाँ पर भी इंक्लूड किए गए हैं। इसी के साथ आप नॉलेज द ambition के वेरियस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जुड़ सकते हो, लिंक आपके सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and best of luck for your bright future.